गुरुवार का दिन यानि के गुरु ग्रह का दिन गुरु ग्रह जीवन में किसमत का ग्रह माना जाता है और इसी ग्रह के कारण जल्दी शादी के योग बनते हैं जादी के बाद सफलता मिलती है, सुख मिलता है क्यूंकि इसी ग्रह से किसमत प्रबल होती है तो यह ग्रह अच्छा हो जाने के कारण नोकरी और व्यवसाई में भी बहुत ही जादा सफलता भी मिलती है गुरुवार का दिन भगवान विश्णु का दिन भी माना जाता है इसलिए अगर आपको बहुत ही जादा लंबे समय से दुरभागय का सामना करना पड़ रहा है धन में या फिर सुक और सम्मान में कोई भी फायदा नहीं हो पा रहा है तो आप समझ जाएं कि आपका गुरु ग्रह कमजोर है क्योंकि ग्रुग्रह जिस भी विक्ति का कमजोर होता है तो ऐसे विक्ति को दुरभागय का काफी लंबे समय तक सामना करना पड़ता है और वहीं दूसरी और अगर ग्रुग्रह अच्छा हो जाए तो इससे किसमत बहुत अच्छी प्रबल हो जाती है इसी स नौकरी भी लग जाती है वेवसाय अच्छा चलने लगता है और जिन लोगों की शादी नहीं हो पा रही है उनकी जल्दी शादी के योग बन जाते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों के जीवन में ऐसी समस्यां रहती है कि उन्हें अपने अनुसार अच्छा जीवन साथे नही लग जाती हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में गुरु घ्रह को प्रबल करने के लिए बड़ा ही असान सा एक टोटका किया जाता है उसकी विधी को आप समझ लें कि किस प्रकार करना है सबसे पहले आप इस बात का ध्यान रखें कि इस टोटके को इस उपाय को करने के ल ये आपको एक हल्दी की गाठ को ले लेने के बाद आपको एक पीपल का पत्ता भी लेना है और थोड़ी सी कुमकुम और चावल ले लेने हैं पत्ते को अच्छी तरह से आपको सुखा लेना है और इस बात का ध्यान रखना है कि जो चावल आप लेंगे उन चावल को बिलक उन चावलों को आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है बिल्कुल साबुत चावल ही आपको ले ले हैं और किसी भी गुरुवार के दिन एक पीपल का पत्ता अपने घर के मंदिर में रख देना है भगवान विश्नु के सामने इस पत्ते के ऊपर आपको इस तरह से यह पत्ता र कुम कुम से कर देना है उसके बाद आपको चावल वहाँ पर डाल कर यानि के दो तिन चुटकी आपको चावल डालने हैं बहुत सारी चावल नहीं डालने हैं केवल उतने ही डालने हैं जितना बड़ा आपका पत्ता है जिससे आसानी से यह पत्ता फोल्ड हो जाए बस इस प् विश्नु सहस्त्र नाम का एक बार केवल पाठ कर लेना है और जो लोग पाठ नहीं कर सकते हैं वो सिर्फ विश्नु सहस्त्र नाम को सुनते हुए भी इस उपाय को इस टोटके को कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग जाप नहीं कर पाते हैं तो आपको बता दें कि जब है सिर्फ एक बार ही सुनना है और यह सबी चीजे कर लेने के बाद आपको उस पत्ते को फोल्ड करके पीले धागे से या फिर लाल धागे से बांदेना है इस बात का ध्यान रखें कि आप लाल कलावे का इस्तिमाल कर सकते हैं या कोई और पीला धागा भी ले सकते हैं और इस तरह से बांदें कि यह सब चीजे तूटे नहीं और आसानी से बंद भी हो जाएं और इस बात का ध्यान रखें कि जब आप विश्णू सहस्तर नाम का पाट करेंगे या सुनेंगे तो आपको यह जाप करने से पहले अपनी धन से जुड़ी हुई समस्याइं और अगर आपकी जल्दी शादी नहीं हो पाती है शादी के योग नहीं बन पाते हैं और आप चाहते हैं कि जीवन साथी आपको जल्दी मिले तो आपको लगातार 11 गुरुवार यह प्रयोग को करना है ऐसा करने से अच्छा जीवन साथी मिल जाता है और अगर आपको नोक शिद्फल की प्राप्ति हो तब आपको 21 गुरुवार इस प्रयोक को करना होता है इस प्रकार अलग-अलग समस्याओं के लिए समय अवधी होती है धन, नोकरी और व्यवसाई के लिए केवल चार गुरुवार कर लेने से ही व्यवसाई में उन्नती होती है जो व्यवसाई कोई भी लाब नहीं मिल पाता है व्यक्ति जहां से शुरू हुआ तब वहीं रह जाता है तो आप ये समझ जाएं कि किसी ने आपको बांदा हुआ है ये व्यवसाई को बांदिया है ये नोकरी को बांदिया है ऐसा होने से उस व्यक्ति को बरकत नहीं मिल पाती है कोई भी स इस बात का ध्यान रखें कि एक दिन रख लेने के बाद यह सभी सामंगरी को आपको अगले दिन जाकर किसी भी भगवान विश्नु के मंदिर में उनके चर्णों में इस पत्ते को जो आपने फोल्ड करके धागे से बांधा था इसको रखके आ जाना है। वीडियो को लाइक करके कमेट बुक्स में जैशरी हरी विश्नु जै माता लक्षमी लिखना बिलकुल भी ना भूलें। हर हर महाधेव धन्यवाद।